पहला धमाका दूसरा धमाका तीसरा धमाका एक ही सर्जिकल स्ट्राइक में हेजबुल्ला ने फोर डाली इसरेल की तीन आख पहली आख दूसरी आख हेजबुल्ला ने मिसाइल अटाक करके इसरेल की तीन आखों को फोर दिया यह मेरान एर सर्विलेंस में से और यहाँ इसरेल के रेडार और कमुनिकेशन सिस्टम थी जिससे वो लेबनान में हेजबुल्ला पर नजर गड़ाए रहता था अब सैटेलाइट तस्वीर की मदद से इस लोकेशन को समझे लेबनान बॉर्डर पर यह है इसरेल की तीन आख यानि तीन गलोब रेडार और साथ में हैं इसरेल के कमुनिकेशन टापर यह मेरान एयर सर्विलेंस बेस है जिससे तयार करने में इसरेल ने अरबों रुपए खर्च किये थे यही वज़े है कि लेबनान के हेजबुल्ला ने इसे अपना सौफ टार्गिट बनाया बेरूत में हमास के डिप्टी चीफ साले अल अरूरी की मौत के बाद यह हेजबुल्ला का इसरेल पर सबसे बड़ा हमला है यह इसरेल के बहुत ही सीक्रेट बेस पर बहुत बड़ा हमला है एक तरह से हजबुला ने इसरेल के सीक्रिट बेस को मिट्टी में मिला दिया है, अब तक डरा हुआ लग रहा था हसन नस्रला, लेकिन अब लग रहा है कि शूरू हो चुका है अरूरी का बद्ला, इसरेल पर तोट रहा है हजबुला, हसन नस्रला को पहले बैक फुट पर दे अजया है, कि मोह जजबूलासे, कैसे नप्तेगा. इस वक्त लेबनान और इस्रेल के मौत वाले बॉर्डर पर हिजबूला का पूरा कंट्रोल है. हिजबूला अब ऐसी ऐसी मिसाइल फार कर रहा है, जिसके आगे इस्रेल के टैंक अपनी डोप रगड़ते हुए नजर आ रही है. हिजबूला ने निकाली हैं तीन बहुत ही खत इसकी रेंज पांच किलोमीटर तक है. ये रूस की मिसाइल है, लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तैयार कर चुका है. और असी बहुत सी मिसाइल अब हिजबूला के पास हैं. दूसरी है BGM-71-TOW, टो, एंजी टैंक गाइड़त मिसाइल. रेंज है 3,5 कि रेंज 4 किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की जाती है. इन्ही मिसाइलों से हिजबूला ने इसरेल के मेरान एयर सर्विलेंस बेस पर हमला किया है. ये तीनों मिसाइल बहुत हिगातक हैं और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के हड्डे उड़ाए हैं. उससे ये बात साबित हो जाती है. हिजबूला का दावा है कि उसका हर हमला इसरेल को मोटोर जवाब है. बताया जा रहा है कि हिजबूला ने इस हड्डे को उड़ाने के लिए 60 से ज्यादा मिसाइल फायर की हैं और सभी अपने टार्केट पर लगी ये मेरान एयर सर्विलन्स बेस के अंदर की तजवीरे हैं जिन्हें बहुत ही सीक्रेट माना जाता है. ये बेस 1960 में बनाया गया था ताकि लेबनान बॉर्डर पर नजर रखी जा सके. इसका कंट्रोल इसरेल की एयर फोर्स के पास है. इस बेस से हवाई टार्गेट को भी किया जाता रहा है. और रॉकेट और तोप के गोलों को भी ट्रेक किया जाता है. ताकि लेबनान बॉर्डर से लगे उत्री इसरेल के इलाकों को सुरक्षित रखा जा सके. दक्षन लेबनान और उत्री इसरेल के बीड़ जो बॉर्डर है वहां तनाव बहुत ज्यादा है. कब, कहां बम फटेगा, कहां धमाका होगा, ये या तो हिजबुल्ला जानता है, या फिर इजबुल्ला की सेन, वैसे यहां के लोगों को भी बता है कि बहुत जल्दी युद का एपी सेंटर घाजा से निकल कर लिपनान तक पहुँच सकता है, यहां तैनात संयुक्त को टारगेट टरना तेज कर दिया है, इस वक्त पश्य मेश्या में युद्ध की जो आग लगी होई है, घाजा पर बंबारी के बीच हमास और इस्रेल के बीच जिस तरह की टक्कर हो रही है, उसमें अब नया खत्रा इस्रेल और लबनान बॉर्डर का भी है, यहां भढ़क के शोले अब युद्ध की इस आग को दस गुना भढ़का सकते हैं, और अब दुनिया में सिर्फ चार लोग इसे कंट्रोल कर सकते हैं। यमन के हुथी वे द्रोहियों को चौकनना रहने के लिए कहा है, ऐरान में इन दौनो मिलिशिया तक पहले ही इतने हत्यार पहुचा दिये हैं कि अगर इस्रेल में घाजा पर बंबारी नहीं रोकी, तो हेजबॉल्ला और हुथी, दौनो इस्रेल पर बंबन कर फट सकते हैं असू लात्सोवेता मिल्खमा आज शेनसीग एत्कोल अयादी मालानू जब से साले अल-अरूरी को इस्रेल ने ड्रोन स्ट्राइक में मारा है, तनाव बहुत ज़्यादा फैल गया है ये ड्रोन स्ट्राइक बेरूत के दहिया इलाके में होई, जिसे हिस्बॉल्ला खबड़ बाना जाता है दहिया में जब साले अल-अरूरी को जब हमास के ओफिस के करीब देखा गया तब इस्रेल का ड्रोन मौत बनकर तूट पड़ा इस हमले में साले अल-अरूरी के अलावा पांच और लोग मारे गए जो हमास के ही अधिकारी थे सवाल है कि क्या अरूरी की मौत का बदलाब सीधा युद्ध होगा जिसमें बड़ी लड़ाई इस्रेल और हिजबॉल्ला के बीच होगी ऐसा युद्ध जिसमें इस्रेल की तरफ होगा अमेरिका जब की हिजबॉल्ला की मदद करेगा एरान हलाकि मैंने मन नेतनियाहो इससे पहले ही बेरूट को घाजा बनाने की धमकी दे चुके हैं देखा जाए तो हिजबॉल्ला वो संगठन है जिसे एरान से पूरी मदद मिलती है और एरान हिजबॉल्ला को इस्रेल के खिलाफ एक बड़े हथियार के तोर पर इस्तिमाल भी करता आया है लेकिन इस्रेल ने अगर हिजबॉल्ला का हाल हमास जैसा करने का फैसला किया तो लेबनान में वर्ष 2006 वाले युद्ध की तबाही दोराई जा सकती है 2006 में हिजबॉल्ला और इस्रेल के वीट 34 दिन तक युद्ध चला था तब इस्रेल के 121 साहनिकों को मिला कर 160 लोग मारे गए थे जबकि हिजबॉल्ला के 200 लड़ाकों समेट लेबनान के 1200 लोगों की मौत होई थी हम अपनी वीडियो लाइबरेरी से 17 वर्ष पहले लड़े गए इस युद्ध की तजवीरें निकाल कर लाए हैं ताकि इस बात का अंदाजा लगाया जा सके लिबनान का वही हाल कर सकता है जो इस बार गाजा का कर रहा है इसलिए हिजबॉल्ला को नेतनियाहू की धमकी को बहुत गंभीरता से लेना होगा क्योंकि इसरेल अब बेरूत को दूसरा गाजा बना देगा ये वो साफ साफ कह रहा है इसरेल जानता है कि अरूरी की मौत ने उसका एक दुश्मन खत्म किया है लेकिन कई और दुश्मन उसके खिलाब तैयार हो चुके है हमास के चीफ इसमाईल हानिया ने भी कह दिया है कि इसरेल को अरूरी के मॉर्डर की कीमत चुकानी होगी अरूरी की मौत से इस्रेयल के तीन बड़े दुश्मनों को बहुत जोरदार जटका लगा है पहला जटका हमास को लगा है क्योंकि साले अल-अरूरी इसमाईल हानिया के बाद हमास में दूसरा सबसे बड़ा नाम था दूसरा जटका इरान को लगा है क्योंकि साले अल-अरूरी ने ही सीरिया में युद्ध को लेकर हेजबुल्ला और इरान के साथ हाय मतभेद को दूर किया था तीसरा बहुत बड़ा जटका हेजबुल्ला को लगा है क्योंकि इसरेल ने बता दिया है कि अब वो लेबनान की राजधानी वेरूत और हसन नस्रूला के गड़ को टार्गेट करने से पीछे नहीं हटेगा इस सुख्त घाजा के बाद वेस्ट बैंक में भी युद्ध के हालात बनते नजर आ रहे हैं सालेह अल-अरूरी की मौत के बाद वेस्ट बैंक में प्रदर्शन शुरू हो गए है सडकों पर हजारों लोग इसरेल के खिलाप उतर आए है हालात ऐसे हैं कि इसरेल को अब अपनी ड्रोन फोर्स को वेस्ट बैंक के उपर एक्टिव करना पड़ा है देखा जाए तो वेस्ट बैंक इसरेल के खिलाप पांचवा मोर्चा है इससे पहले घासा के लड़ाई है हिस्बुल्ला से लड़ाई है हूथी से युद्ध का खत्रा बढ़ता जा रहा है इराक में इरान समर्थित हश्द अल शाबी ने अमेरिका के ठेकानों पर हमले बढ़ा दिये हैं अरूरी की मौत के बाद ये मोर्चे और मजबूत होंगे इसमें कोई शक्त है ये युद्ध फैला तो समझ लीजे कि बहुत से देश इसकी चपेट में आ जाएंगे